क्या कहता है latest voting trend, current voting trend या फिर कहें Closing Voting Trend. जी हाँ, आपको बता दें Closing Voting Trend के भी रिजल्ट बहुत जल्द आने वाले हैं। Bigg Boss 16, जहां पर आपने देखा भाई, जब हमने आपको ओपनिंग वोटिंग ट्रेंड में बताया था कि कौन नंबर वन पर था और कौन नंबर दो पे था, जिस पे जो है एकदम से बड़ा उलटफेर देखने को मिला, नंबर आगे पीछे हो गए। बात करते हैं मंडली के तीन सदस्य घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट किए गए, जिसमें सुम्बुल तौकीर खान है, जिसमें एमसी स्टैन है, तो जिसमें शिव ठाकरे। जो अभी तक जो की खबरें जो आ रही थी, सबसे पहले जो एमसी स्टैन नंबर वन पर थे, नंबर दो पर शिव ठाकरे थे, नंबर तीन पर जो है सुम्बुल तौकीर खान थी। तो अब आपको बताते हैं हकीकत करंट वोटिंग ट्रेंड क्या चल रहा है। करंट वोटिंग ट्रेंड जो चल रहा है, जिसमें नंबर तीन पर सुम्बुल तौकीर खान बैठी गई हैं, जिसमें दिखाया था कि कल भाई उनके लिए कैंपेन भी चल रहा था। बात करते हैं नंबर दो की, तो नंबर दो पर है एमसी स्टैन, जिनका फैन फॉलोइंग जो है कुछ ज़्यादा बिल्कुल बवाल मचा हुआ है, उनको वोट भी कर रहे हैं भर भर के। तो नंबर एक की बात करें तो नंबर एक पर है शिव ठाकरे, जिनके लिए कल रैली भी देखने को मिली थी, रैली चलाई गई थी। तो इस तरह से वोटिंग ट्रेंड है। बाकी का Closing Voting Trend में कितना बदलाव देखने को मिलेगा ये तो आगे देखा जाएगा। अभी फिलहाल जो वोटिंग ट्रेंड चल रहा है अभी यही चल रहा है कि नंबर तीन पर सुम्बुल तौकीर खान है, नंबर दो पर स्टैन है, नंबर एक पर शिव ठाकरे हैं, जो कि सुबह भी यही था और अभी भी यही है। और हो ना हो Closing Voting Trend में ही कुछ ज़्यादा बड़ा बदलाव ना देखने को मिले, हो सकता है शिव ठाकरे नंबर वन पर ही हो, तो ये देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। बात करते हैं सुम्बुल की, तो भाई सुम्बुल ने जो कल बड़ी गड़बड़ करी है टास्क के दौरान, जिस तरह से उन्होंने टास्क खेला, जिस तरह से वो नाराज़ रही, जिस तरह से शिव ठाकरे उन्हें मनाते रहे, लेकिन बिग बॉस ने भी जो है उनको बुला लिया, भाई आपको डेढ़ दो घंटे हो गए हैं, आप कब से उन्हें मनाए जा रहे हैं। तो हो सकता है अब आपको इस हफ्ते यानी कि आज जब वीकेंड वार का शूट होगा तो हो सकता है आज सुम्बुल तौकीर खान घर से बेघर हो जाए। ये देखना बेहद इंटरेस्टिंग होगा, जो कि आप वीकेंड के बारे में देखेंगे कि मंडली का एक और सदस्य घर से बेघर हो जाएगा, यानी कि अब स्टैन और शिव पहुंच जाएंगे आगे। और बीच में जब अगला हफ्ता जो देखा जाएगा, जो फिनाले वीक होगा, जिसमें मिड इविक्शन देखने को मिल सकता है, तो आखिरकार कौन होगा घर से बेघर, क्या एमसी स्टैन घर से बेघर हो जाएंगे, ये पता चलेगा आगे। बाकी आपको बता दें भाई टॉप चार में जो नाम सामने आ रहे हैं, जैसे कि शेखर सुमन ने अपने नाम बताए हैं, प्रियंका चाहर चौधरी तो टॉप टू में रहने ही वाली है, लेकिन प्रियंका चाहर चौधरी को कौन टक्कर देगा, क्या निमृत देंगी, क्या अर्चना देंगी, क्या शिव ठाकरे देंगे, क्या शालीन भनोत देंगे, क्योंकि भाई शालीन भनोत भी टॉप फाइव में रहने वाले हैं। और ये भी देखना होगा कि आखिरकार ब्रीफ केस लेकर कौन जाने वाला है। वेल, ये है current voting trend. Shiv Thakare, Stan, Sumbul number एक पर शिव, सेकंड नंबर पर स्टैन है, नंबर तीन पर है सुम्बुल तौकीर खान। तो भाई सुम्बुल तौकीर खान घर से बेघर हो सकती हैं। वेल, आपका क्या है कहना कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी लेटेस्ट अपडेट के लिए। साथ ही आपको बता दें इस बार वीकेंड के वार को जो शूट करेंगे वो है करण जौहर, क्योंकि भाई फराह खान इस हफ्ते आपको नहीं नजर आएंगी। और साथ ही फिनाले वीक जो होने वाला है, यानी कि ग्रैंड फिनाले में आपको वापस से सलमान खान ही आपको नजर आने वाले हैं। तो कितने एक्साइटेड है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए।